Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब लोग ठीक होंगे। आज मैं आप सभी के साथ अपना night skin care routine share कर रही हूँ। इसे मैं कम से कम 10 से 15 दिन से फॉलो कर रही हूँ और मुझे जो इसके रिजल्ट्स हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छे देखने को मिले। तो आप सब लोग मुझे पूछते ही रहते हो कि मैम आप नाइट में क्या लगाते हो, गर्मियाँ आ गई हैं तो गर्मियों में भी आपकी जो स्किन है काफ़ी ज़्यादा हेल्दी दिखाई देती है, एकदम चमकदार दिखाई देती है, तो इसके लिए आप क्या क्या करते हो, किस तरीके से केयर करते हो। तो आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ कि मैं जब सोने जाती हूँ, मतलब सोने से पहले मैं अपनी स्किन की देखभाल किस तरीके से करती हूँ। आगे बढ़ने से पहले आप सभी से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप लोगों ने मेरे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए और मेरे सेकंड चैनल का लिंक आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में। वहाँ पर मैंने गोवा के ब्लॉग्स डाले हैं, आप उन्हें देखिए। अगर आप लोग भी गोवा जाने की सोच रहे हो तो उनसे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो चलिए फटाफट से देखते हैं कि मैं नाइट में अपनी स्किन की देखभाल किस तरीके से करती हूँ।
सबसे पहला स्टेप मेरा होता है अपने चेहरे की क्लींजिंग करना। इसके लिए मैं क्या करती हूँ, थोड़ा सा लेती हूँ मैं कोल्ड रॉ मिल्क। लेने के बाद उसमें कॉटन को डिप करती हूँ और अपने पूरे चेहरे की अच्छे से मसाज करती हूँ। ये मसाज करने के लिए मैं कम से कम एक मिनट का टाइम ज़रूर देती हूँ। ऐसा करने से क्या होता है, जो हमारे चेहरे की धूल मिट्टी डस्ट वगैरह होती है वो बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाती है। अगर आपके चेहरे मतलब अगर आपकी स्किन को रॉ मिल्क सूट नहीं करता तो आप क्या करें, आप लें थोड़ी सी कर्ड, लेने के बाद उससे अपने चेहरे की अच्छे से मसाज करें। मसाज करके ठंडे पानी से अपने चेहरे को अच्छे से साफ़ कर लें। रॉ मिल्क और कर्ड दोनों में से आपकी स्किन को कुछ भी सूट नहीं करता तो आपको क्या करना है, जो आप फेस वॉश लगाते हो उससे अपने चेहरे को अच्छे से साफ़ कर लें। ये वाला स्टेप फॉलो करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखिए, आपने देखा होगा जब हम डिनर बनाते हैं, लंच बनाते हैं तो क्या होता है, उसका जो ऑयल होता है हमारे चेहरे पे जमा हो जाता है और आपको पता भी नहीं चलता। उसके बाद जो आपका चेहरा है आपको काफ़ी ज़्यादा चिपचिपा वाला दिखाई देता है। तो उसको क्लीन करना, उसको साफ़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आप उसे साफ़ करके नहीं सोओगे तो आपको एक्ने की, झाइयों की, पिंपल्स की, इन सब की प्रॉब्लम आपको अपनी स्किन पर देखने को मिलेगी और फिर उनको रिमूव करना, उनको साफ़ करना आपको काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो इसलिए आप टाइम टू टाइम अपनी स्किन की केयर ज़रूर किया करें। तो देखिए, अब मैंने यहाँ पे ठंडा पानी लिया है, उसमें कॉटन का हैंकी को डिप करके अपने पूरे चेहरे को मैंने अच्छे से कर लिया साफ़। और आप देख सकते हो मेरी स्किन आपको कितनी ज़्यादा सॉफ्ट और एकदम क्लीन नज़र आ रही होगी। अब मैंने क्या करती हूँ, अब मैंने क्या किया या फिर मैं क्या करती हूँ, मैंने यहाँ पे लिया है एक टमाटर, इसको मैंने बीच में से कट कर लिया। इसका जो जूस है मैंने सारा निकाल लिया इस बाउल के अंदर। निकालने के बाद इसमें मैं डालती हूँ थोड़ा सा, जितना मैंने जूस लिया है ना उतना ही मैं डालती हूँ इसके अंदर हनी। ये मैंने डाबर का लिया है, आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हो जो भी आपके पास में है या फिर जो भी आपकी स्किन को सूट करे। तो देखिए इसमें मैंने डाल लिया। डालने के बाद इन दोनों को मैं अच्छे से मिला लूँगी। अब आप कहोगे मैम हमारी स्किन को तो टमाटर भी सूट नहीं करता और हनी भी सूट नहीं करता, तो फिर हम क्या करें। तो देखिए, अगर आपकी स्किन को ये दोनों सूट करते हैं तभी आप इसे अपने चेहरे पे अप्लाई करें, नहीं करता तो आप इसे छोड़ दीजिए। आप टमाटर की जगह लेमन ले सकते हो, ठीक है, और हनी की जगह आप शुगर पाउडर ले सकते हो। दोनों में से जो भी आपके पास हो आप वो ले सकते हो, जो स्किन को सूट करे वो ले सकते हो।
इन दोनों को मिलाने के बाद मैं अपने पूरे चेहरे पे इसे अच्छे से लगा लेती हूँ, पूरे चेहरे पे लगा लेती हूँ, अपनी गर्दन पे लगा लेती हूँ। और आप लोग यकीन मानना, अगर जो मैं, जो मैंने यहाँ पे यूज़ किया है, जो मैं लगा रही हूँ, ये सब कुछ आपकी स्किन को सूट करता है। आप इसे पंद्रह दिन कर लीजिए कंटिन्यू, और पंद्रह दिन में जो आपको रिजल्ट्स मिलेंगे, आप खुद मुझे कमेंट्स करके बोलोगे कि मैम मैंने इसे पंद्रह दिन यूज़ किया, पंद्रह दिन में मुझे काफ़ी ज़्यादा चेंजिंग नज़र आई। आप करके देखना, फिर मुझे कमेंट्स करना और मुझे ज़रूर बताना कि आपको इसके रिजल्ट्स कैसे मिले, ठीक है। और देखिए, आप चेहरे के साथ साथ अपनी गर्दन पर भी ज़रूर ध्यान दें। और मैं भी क्या करती हूँ, मैं आपको वीडियो में बताती हूँ ना, तो मैं सिर्फ आपको अपने चेहरे पे ही लगा के दिखा देती हूँ, गर्दन को मैं भी इग्नोर कर देती हूँ, बट मैं अपनी गर्दन की भी केयर करती हूँ। जिस तरीके से मैं अपने चेहरे की करती हूँ उसी तरीके से गर्दन की भी करती हूँ, क्योंकि इससे क्या होता है ना, फिर आपके जो चेहरे की स्किन है वो एकदम क्लीन हो जाएगी। आप उसकी टाइम टू टाइम केयर करोगे और अपने नेक की केयर नहीं करोगे तो फिर उसकी जो स्किन है एकदम डल आपको नज़र आएगी और एकदम डार्क भी हो जाएगी। तो इसलिए पूरा कलर एक जैसा होना चाहिए, वो तभी अच्छा लगता है। कहीं से ब्लैक हो, कहीं से डार्क हो, कहीं से डल हो, कहीं से फेयर हो, तो फिर वो अच्छा भी नहीं लगता। तो देखिए, इसे मैंने इस तरीके से लगा के छोड़ दिया। अब ये मैं कितनी देर के लिए लगा के छोड़ देती हूँ, अगर आपके पास 10 मिनट का टाइम है तो कम से कम 10 मिनट के लिए आपके चेहरे पे ये रहना चाहिए। 10 मिनट का टाइम नहीं है तो आप कम से कम 5 से 7 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। और मैं कहूँगी आपसे आप 15 मिनट के लिए इसे छोड़ दें, अगर आपके पास टाइम है तो मैं छोड़ देती हूँ 15 मिनट के लिए। अब मुझे हो चुके हैं 10 से 15 मिनट। 10 से 15 मिनट के बाद आपको क्या करना है, जो आपने टमाटर का जूस निकाला था ना, जूस का तो आपने facepack बना के अपने चेहरे पे लगा लिया, लेकिन जो टमाटर बचा हुआ था उसे आपको लेना है और उससे आपको कम से कम 1 से 2 मिनट के लिए अपने चेहरे की मसाज करनी है। आपको इस मसाज को करने के लिए कम से कम 1 से 2 मिनट का टाइम तो ज़रूर देना ही चाहिए, तभी आपको इसके जो रिजल्ट्स हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छे देखने को मिलेंगे। तो देखिए, इस तरीके से अपनी गर्दन पे भी करें, मतलब जहाँ पर भी आपने उस पैक को लगाया है उस जगह पे आप इसे करें। मैं आपको इसे सिर्फ अपने चेहरे पे ही करके दिखा रही हूँ। अगर आप इसे अपने हाथों पे, अपने पैरों पे, मतलब कहीं पर भी आप इसे कर सकते हो और आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और आपको जो इसके रिजल्ट्स हैं 10 से 15 दिन में ही देखने को मिल जाएंगे। मसाज करने के बाद आपको लेना है ठंडा पानी और अपने पूरे चेहरे को अच्छे से साफ़ कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे ठंडा पानी लिया है, इसमें मैंने कॉटन का हैंकी को डिप करके और अपने पूरे चेहरे को अच्छे से साफ़ कर लिया। अब लास्ट में मैं आपको बताती हूँ फिर मैं क्या अपने चेहरे पे लगाती हूँ। देखिए, यहाँ पे मैं लेने वाली हूँ एलोवेरा जेल। वो मैं इसलिए ले रही हूँ क्योंकि एलोवेरा जेल मेरी मेरी स्किन को काफ़ी अच्छे से सूट करता है और काफ़ी अच्छे से काम भी करता है, मेरी स्किन को एकदम ग्लोइंग बना के रखता है। अगर आपकी स्किन को एलोवेरा सूट नहीं करता तो इस जगह पे आप अपनी नाइट क्रीम ले सकते हो, जो भी आप लगाना पसंद करते हो, ठीक है। या फिर आप कोई भी D I Y night cream है जो मैंने आपको बता रखी है उनमें से आप लगाते हो तो वो भी लगा सकते हो। और अगर आपकी स्किन को एलोवेरा सूट करता है तो आप इसे भी लगा सकते हो। मैं क्या करती हूँ, अपनी आई लेसेस पे लगाती हूँ, अपने आईब्रोज़ पे लगाती हूँ, अपने पूरे चेहरे पे इसे अच्छे से लगा के। और ये मसाज भी मैं कम से कम आधा एक मिनट का टाइम ज़रूर देती हूँ, मतलब एक मिनट का टाइम तो देना ही चाहिए हल्के हाथों से। और ये मसाज आपको तब तक करनी है जब तक जो आपने एलोवेरा लिया है या फिर आपने कोई अपनी नाइट क्रीम ली है वो अच्छे से आपकी स्किन में एब्जॉर्ब नहीं हो जाती। तो ये तो मेरा है सिंपल सा अपना summer night skin care routine जो मैंने आप सभी के साथ शेयर किया है। आपको कैसा लगा, पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके जाना, फॉलो करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, और रिजल्ट्स कैसा रहा तो मेरे साथ ज़रूर शेयर करना।
तो दोस्तों आज जो मैंने आप सभी के साथ शेयर किया है, सबसे पहले आपको ये देखना है कि इसमें मैंने जो भी यूज़ किया है वो सब कुछ आपकी स्किन को सूट करता है कि नहीं करता। अगर आपकी स्किन को सब कुछ सूट करता है तब तो आप इसे अपने चेहरे पे लगा सकते हो, नहीं करता तो आप इसे छोड़ दीजिए, क्योंकि जो चीज़ मैं अपने चेहरे पे लगाती हूँ ज़रूरी नहीं है कि वही चीज़ें आपकी स्किन को भी सूट करे, ठीक है ना। तो आपको चेक करना होगा कि ये सब कुछ आपकी स्किन को सूट करता है कि नहीं करता। आप मान लीजिए मैंने कोई भी facepack तैयार किया है, उसमें मैंने चार चीज़ें डाली हैं, चार में से अगर आपकी स्किन को उनमें से कोई एक सूट नहीं करती तो आप उसे स्किप कर दीजिए और तीन चीज़ों का पैक बना के आप अपने चेहरे पर अप्लाई कर सकते हो। लेकिन आपको ऐसा लगता है कि चारों ही चीज़ें आपकी स्किन को बिल्कुल भी सूट नहीं करती तो आपको उसे लगाने की ज़रूरत नहीं है। वही चीज़ें अपने चेहरे पे लगाया करें जो आपकी स्किन को सूट करती है, ठीक है ना। तो आज की वीडियो अगर आप सभी को पसंद आई हो तो लाइक करके जाना, लाइक करे बगैर बिल्कुल भी मत जाना, क्योंकि एक वीडियो बनाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। और अभी तक आप लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए, और दोनों जगह मेरी आईडी है natural Pooja. तो ऐसी ही प्यारी सी वीडियो के साथ आप लोगों से बहुत ही जल्दी से मुलाकात होगी। Bye bye.